हेलो एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। 18 जून से पहले शायद कभी भी ऐसा नहीं हुआ होगा कि किसी भी देश के पार्लियामेंट में किसी टेररिस्ट को इतना रिस्पेक्ट दिया जा रहा और उसके मरने पे मोमेंट ऑफ साइलेंस भी रखा जा रहा। मैं बात कर रहा हूं कैनेडियन पार्लियामेंट के बारे में और खास करके जस्टिन ट्रूडो के बारे में। जैसा कि हम सभी को पता है कि पिछले साल 18 जून को Hardeep Singh Nijjar का असैसिनेशन कर दिया जाता है ब्रिटिश कोलंबिया में, और जैसे ही Hardeep Singh Nijjar का असैसिनेशन होता है वैसे ही गवर्नमेंट ऑफ कनाडा बढ़ चढ़कर भारत सरकार के ऊपर ये एलिगेशन लगाते हैं कि Hardeep Singh Nijjar के असैसिनेशन के पीछे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और उसमें भी खास करके रॉ का हाथ है। लेकिन एक साल से ऊपर हो गया है, किसी भी तरीके का कोई एविडेंस शेयर नहीं किया गया गवर्नमेंट ऑफ कनाडा के द्वारा। लेकिन एक चीज जो देखने को मिला है वो ये है कि बीते एक सालों में भारत और कनाडा के जो संबंध हैं वो अपने रॉक बॉटम पे पहुंच गए हैं। ये उस पूरे मोमेंट का एक तस्वीर है जहां पे आप देख सकते हैं किस तरीके से member of parliaments moment of silence को अंजाम दे रहे हैं। यहां से एक चीज बहुत ही साफ है कि कितना मॉरली करप्ट हो चुके हैं ये लोग जो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट करने के लिए अपने पार्लियामेंट का सहारा ले रहे हैं। यहाँ पे ये कहने की जरूरत नहीं है कि वैसे सभी लोग जो इस देश को बांटने की बातें करते हैं उनको डायरेक्टली फंड दिया जाता है आईएसआई के द्वारा और साथ में उन सभी देशों के द्वारा जिनके संबंध भारत के साथ अच्छे नहीं हैं। अगर आप स्पेसिफिकली बात करें खालिस्तानियों के बारे में तो इनको बढ़ चढ़कर फंड किया जाता है आईएसआई के द्वारा, और इसमें जो लोग काम करते हैं या जो इस आइडियोलॉजी के साथ खड़े होते हैं, अगर आप उनका बैकग्राउंड चेक करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये वो सारे लोग हैं जो किसी टाइम पे भारत के होते थे, लेकिन इनके जो एंसेस्टर्स थे वो किसी कारण से कनाडा या यूएस यूके मूव कर गए हैं, और ये सारे के सारे जो भारत को तोड़ने की बातें करते हैं ये लोग थर्ड या फोर्थ जनरेशन से बिलोंग करते हैं, और यहाँ पे भी चांसेस काफी हाई है कि ये लोग शायद ही कभी भारत आए होंगे। और भारत का जो नेचुरल ब्यूटी है या जो हमारा इकोसिस्टम है और जिस तरीके से हम लोग मिल बांट के रहते हैं, इन सभी चीजों को कभी ये लोग अपनी आंखों से देखे भी होंगे। किसी भी डेमोक्रेटिक देश का जो पार्लियामेंट होता है वहां पे डिस्कशंस होते हैं, वहां पे पॉलिसी बनाए जाते हैं, ना कि किसी भी तरीके से किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट किया जाता है। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को वहां के लोग चुन के भेजते हैं ताकि ये उनके जो कंसर्न्स है उसको सुने और उसके हिसाब से काम करें। लेकिन कनाडा का पार्लियामेंट को देख के ऐसा लगता है कि ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपने पावर को एंजॉय कर रहे हैं। एक चीज जो बहुत ही ऑब्वियस दिमाग में आ सकता है जिनको नहीं पता है कि आखिर में Hardeep Singh Nijjar या खालिस्तान को सपोर्ट क्यों किया जा रहा है जस्टिन ट्रूडो के टाइम पीरियड में इतना ज्यादा। तो जस्टिन ट्रूडो जिस पार्टी से बिलोंग करते हैं उस पार्टी का नाम है लिबरल पार्टी, और इनके पास टोटल 158 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का सपोर्ट है और इनको सरकार बनाने के लिए चाहिए 170 सीट्स। यहाँ पे एक रोल आता है एक नए पॉलिटिकल पार्टी का जिसका नाम है एनडीपी, और ये वैसे लोगों का पॉलिटिकल पार्टी है जो खालिस्तान मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं। कहने का मतलब है कि इनके जो एंसेस्टर्स थे वो भारत के थे और किसी टाइम पे वो मूव करके कनाडा चले गए, और इनके जो फैमिली है वो काफी सालों से कनाडा में रह गए, जिसकी वजह से इनको लगा कि इनका भी एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, और वो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन आज के नाम आज के डेट में जाना जाता है न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम से। इनके पास टोटल 25 सीट है। तो कहने का मतलब है कि जस्टिन ट्रूडो के पास है 158 सीट्स और एनडीपी के पास है 25 सीट्स, मिला के ये अपने सरकार को बनाए हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों जस्टिन ट्रूडो के टाइम पीरियड में जो खालिस्तान मूवमेंट है या इस खालिस्तान आइडियोलॉजी को सपोर्ट किया गया है, और ना कि सिर्फ सपोर्ट किया गया है बल्कि इसको काफी प्रमोट भी किया गया है। और ये कोई पहली बार नहीं हुआ कि जब कनाडा में या यूएस में बढ़ चढ़कर खालिस्तान मूवमेंट को सपोर्ट और प्रमोट किया गया है। इसके पहले भी मल्टीपल ऐसे ओकेजन्स हुए हैं जहां पे खास करके कनाडा में खालिस्तान मूवमेंट को कंप्लीट तरीके से संरक्षण दिया गया है। इसी बीच 23 जून 1985 को एयर इंडिया फ्लाइट 182 को बॉम्ब से उड़ा दिया जाता है, जिसमें टोटल 329 पैसेंजर्स होते हैं। कहने का मतलब है कि उस फ्लाइट में जितने भी जो पैसेंजर्स होते हैं वो सारे के सारे पैसेंजर्स का उसमें बॉम्ब ब्लास्ट के कारण डेथ हो जाता है। और जिस बंदे ने इस फ्लाइट में बॉम्ब रखा था वो इस फ्लाइट को बोर्ड नहीं करता है। अगर आप टाइम निकाल के इस बॉम्बिंग के बारे में पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि किस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ कनाडा इस बॉम्बिंग को लेके कभी भी अच्छे से इन्वेस्टिगेशन नहीं किया। इन अ वे हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो इसके पीछे का कॉन्स्पिरेटर था उसको संरक्षण दिया गया। क्योंकि आज 21 जून है और 23 जून को इसका एनिवर्सरी मनाया जाएगा, तो इसी चीज को देखते हुए हमारे डिप्लोमेट्स जो कि कनाडा में हैं वो 23 जून को इस मोमेंट को याद करेंगे और बताएंगे कि किस तरीके से जो एक्सट्रीमिज्म होता है वो किसी का सगा नहीं होता है और एक्सट्रीमिज्म से कितना नुकसान होता है। और ये कहीं ना कहीं एक जवाब भी रहेगा उन सभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स के लिए जो आज hardeep singh nijjar के असैसिनेशन को अपने पार्लियामेंट में एज एन हीरो सेलिब्रेट कर रहे हैं। उसके बाद बात किया जाए चाहे hardeep singh nijjar का या गुरपतवंत सिंह पन्नू के बारे में, अगर कभी वक्त मिले तो आप इनके बारे में पढ़िएगा तो आपको मालूम पड़ेगा कि किस तरीके से इन सभी लोगों को पाकिस्तान के आईएसआई या उन सभी देशों के द्वारा संरक्षण दिया जाता है जिनके संबंध भारत के साथ अच्छे नहीं हैं। उसके बाद बीते कुछ सालों में मल्टीपल ऐसे अटैक्स हुए हैं कनाडा में, खास करके जो नॉन सिख इंडियन है उनके ऊपर, चाहे कॉन्सुलेट के ऊपर अटैक करना हो गया हो, चाहे तिरंगे का अपमान करना हो गया हो या राधा स्वामी टेम्पल के ऊपर अटैक करना हो गया हो। कहने का मतलब है कि जो एक्सट्रीमिस्ट लोग हैं ये है तो कुछ लोग, लेकिन क्योंकि इनका एक अपना स्पेसिफिक कास्ट है या रिलीजन है तो कहीं ना कहीं ये उस पूरे रिलीजन को अपने आप में समेट लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि पूरा का पूरा वो जो रिलीजन होता है वो बदनाम हो जाता है और कहीं ना कहीं पब्लिक में उसका एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। इसके साथ ही एक बात का ध्यान रखिएगा कि कोई भी वैसे लोग जो सेपरेटिस्ट मूवमेंट को प्रमोट करते हैं, अगर आप उनका सोर्स ऑफ इनकम देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कहीं ना कहीं उनका जो कनेक्शन है वो सारे फॉरेन एलिमेंट्स के साथ रहते हैं और वो सारे फॉरेन एलिमेंट्स इनको बढ़ चढ़कर तकरीबन सभी टाइप का सपोर्ट करते हैं जिससे कि भारत को नुकसान पहुंचाया जा सके। पिछले साल 18 जून को जब hardeep singh nijjar का असैसिनेशन हो जाता है, उसके महज कुछ दिनों के बाद ही गवर्नमेंट ऑफ कनाडा अपने डिप्लोमेट्स को वापस बुला लेते हैं। कहने का मतलब है कि ये कंप्लीट तरीके से एक बच्चों वाली हरकतें थी जहां पे गवर्नमेंट ऑफ कनाडा को ये मालूम था कि वो क्या कर रहे हैं, लेकिन फिर भी क्यों क्योंकि उनको अपने आप को सत्ता में बना के रखना है और न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी का उनको सपोर्ट चाहिए, तो उस सपोर्ट पाने के लिए और उस सपोर्ट के कारण क्योंकि वो सरकार में है, वो अपने देश में एक्सट्रीमिज्म को प्रमोट कर रहे हैं और जिसका कि जो खामियाजा है वो भुगतना पड़ेगा। बीते कुछ सालों में अगर आप देखेंगे कनाडा में क्राइम रेट तो वो काफी बढ़ा है, गैंग वॉर काफी बढ़ा है, जो ड्रग का स्मगलिंग है वो काफी बढ़ा है। तो कहने का मतलब है कि अगर आपको लगता है कि एक्सट्रीमिज्म बढ़ाने से सिर्फ आपके जो दुश्मन देश है उन्हीं पे इम्पैक्ट पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो माहौल है आपके देश का वो डेफिनेटली खराब होगा। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि किस तरीके से जस्टिन ट्रूडो अपने आप को सरकार में बना के रखने के लिए एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं, ना कि सिर्फ सपोर्ट कर रहे हैं बल्कि अपने पार्लियामेंट में उनको रिकॉग्नाइज भी कर रहे हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.